नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार और झारखंड में जवाद तूफान का असर हालांकि ज्यादा देखने को तो नहीं मिला और इसके साथ ही जवाद तूफान अब कमजोर पड़ चुका है, लेकिन बिहार के कुछ हिस्सों में जवाद तूफान का असर अब भी देखने को मिल सकता है। बता दें कि आईएमडी के रिपोर्ट के अनुसार बिहार के अधिकांश हिस्सों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। साथ ही साथ मौसम विभाग ने इस बात की जानकारी भी दी है कि आने वाले 48 घंटों में तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। ऐसे में बिहार राज्य में 14 से 18 किलोमीटर प्रति घंटे से हवा के चलने का अनुमान भी जताया गया है। मौसम विभाग ने इस ये जानकारी दी है कि आने वाले 48 घंटों में ठंड बढ़ जाएगी और ऐसे में ठंड को लेकर तापमान में गिरावट भी होगी। क्या कुछ जानकारी है मौसम विभाग की तरफ से, क्या है मौसम का हाल, आइए आपको इसकी पूरी अपडेट देते हैं। बता दें कि बिहार और झारखंड में वैसे तो जवाद तूफान का बड़ा असर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन कुछ इलाकों में आंशिक बारिश के आसार जरूर नजर आ रहे हैं। आईएमडी के अनुसार जवाद तूफान अब कमजोर पड़ने लगा है, हालांकि कुछ इलाकों में तूफान का असर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार बिहार में अगले 48 घंटों में 10 से 14 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के आसार हैं। वहीं राज्य के पूर्वी जिलों के कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। बारिश के बाद राज्य के तापमान में गिरावट होने का पूर्वानुमान जताया गया है। बताया जा रहा है कि पुरवैया हवा के चलने की वजह से बंगाल की खाड़ी में सक्रिय चक्रवात जवाद ही है और अब इसका असर भी देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार बारिश के बाद बिहार में 7 दिसंबर से ठंड बढ़ने के आसार जताए गए हैं। साथ ही साथ राज्य में सुबह और शाम के समय ठंड अभी ज्यादा लगती है और दिन में मौसम थोड़ा गर्म रह रहा है। साथ ही शाम होते ही अधिकांश इलाकों में कुहासा भी छाया रहता है। मिली जानकारी के अनुसार बिहार में जवाद तूफान की वजह से कुछ इलाकों में बा-, बारिश भी होगी। वहीं मंगलवार को तूफान का असर खत्म होने की बात कही जा रही है। patna मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार फिलहाल बिहार पुरवैया हवा चल रही है, जिसकी गति 8 से 10 किलोमीटर प्रति घंटे है। बता दें कि फिलहाल बिहार में 14 से 15 डिग्री के आसपास तापमान रह रहा है। इधर बढ़ती ठंड और कुहासे के कारण विमान सेवा पर भी असर पड़ रहा है। बात करें patna एयरपोर्ट की तो patna एयरपोर्ट पर कुहासे के कारण विमानों की लेट लतीफी जारी है। बेंगलुरु और पुणे से आने वाली फ्लाइट सबसे ज्यादा लेट रही हो रही है। पुणे से patna आने जाने वाली फ्लाइट पर कोहरे की ज्यादा मार पड़ी है। वैसे ही पुणे patna फ्लाइट तीन घंटे लेट रही है, तो वहीं बेंगलुरु से patna आने जाने वाले विमान भी तीन घंटे तक लेट ही चल रहे हैं। बता दें कि मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अगले 48 घंटों में बिहार राज्य में तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी और ऐसे में 7 दिसंबर से बिहार राज्य में एक बार फिर से ठंड बढ़ जाएगी। साथ ही साथ बिहार के अधिकांश हिस्सों में भारी बारिश होने की भी संभावना जताई गई है और इसके साथ जवाद तूफान आने वाले 24 घंटों में पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा। फिलहाल के लिए मौसम में बस इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए News4Nation में। नमस्कार।